हेलो दोस्तों दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज दोस्तों हम टॉपिक लेकर आए हैं वर्ण विचार, जो एग्जाम की दृष्टि से बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और एग्जाम में जब भी हिन्दी व्याकरण में से क्वेश्चन आता है तो इस टॉपिक में से ज़रूर आता है। वर्ण भाषा की वह सबसे छोटी इकाई होती है जिसको और आगे विभाजित नहीं कर सकते, और इन्हीं वर्ण या अक्षरों से शब्दों का निर्माण होता है और शब्द मिलकर वाक्य बनाते हैं और इस तरह भाषा का निर्माण होता है। सामान्यतः हिन्दी व्याकरण के अंदर चौवालीस वर्ण माने गए हैं, जिसको दो भागों में बांटा गया है, स्वर और व्यंजन। जहां एक ओर स्वर की संख्या ग्यारह है तो दूसरी ओर व्यंजन की संख्या तैंतीस है। हम स्वर को देखते हैं कि कौन-कौन से हैं। ए, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, आई, ओ, औ। तो इस तरह ये ग्यारह स्वर है और इन्हीं ग्यारह स्वरों को भी मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें सबसे पहले हैं मूल या ह्रस्व स्वर, जो है ए, ई, उ, री, अर्थात चार। मूल या ह्रस्व स्वर ऐसे स्वर होते हैं जिनमें एक ही मात्रा का प्रयोग किया जाता है, जिनको बोलने में कम समय लगता है। इसके बाद में है दीर्घ स्वर। दीर्घ स्वर जिनमें ह्रस्व या मूल स्वर से ज़्यादा समय लगता है, अर्थात ये द्विमात्रिक स्वर होते हैं, इसमें दो मात्राओं का उपयोग किया जाता है। दीर्घ स्वर है आ, ई, उ, ए, आई, ओ, औ। और लास्ट में है संयुक्त स्वर। सामान्यतः संयुक्त स्वर मूल स्वर और दीर्घ स्वर के संयुक्त होने से बनते हैं, इसलिए इन्हें संयुक्त स्वर कहते हैं, जैसे ए, आई, ओ, औ। अब यहाँ पर ए आई का निर्माण किस तरह होता है? जब ए और ई आपस में मिलते हैं तो आई का निर्माण होता है। इसी तरह जब ए और आई मिलते हैं तो आई का निर्माण होता है। ओ का निर्माण जब ए और उ मिलते हैं तो ओ का निर्माण होता है। औ का निर्माण ए और ओ से मिलने से औ का निर्माण होता है। लास्ट में है दोस्तों अयोगवाह है। जैसा कि इसमें इसके नाम से स्पष्ट है कि ये किसी तक काम में नहीं आते, ये स्वर भी नहीं है, अयोग्यवाह है। तो यह है अंग और अह। तो ये दोस्तों है अयोगवाह है। तो इस तरह हमने देखा कि स्वर ग्यारह है और इसको मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है। अब हम आते हैं व्यंजन की ओर। व्यंजनों की संख्या हिन्दी व्याकरण के अंदर तैंतीस है, जो क, ख, ग, घ, ड़, च, छ, झ, झ, न, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, स, स, स है। तो इस तरह दोस्तों ये तैंतीस व्यंजन है और इसको भी तीन भागों में बांटा गया है।
प्रथम जो 25 व्यंजन है क से लेकर म तक, इनको कहते हैं स्पर्श व्यंजन, क्योंकि जब हम इनको उच्चारित करते हैं, इन अक्षरों को जब हम बोलते हैं तो हमारी जीभ मुख में कहीं ना कहीं स्पर्श करती है, इसलिए इन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। इसके बाद में य र ल व, यह अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं और इसके बाद के स स स है, यह ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं। जो य र ल व है, इन्हें अंतस्थ व्यंजन इसलिए कहते हैं क्योंकि ये स्पर्श व्यंजन और ऊष्म व्यंजन के बीच में आते हैं। और अंत में है दोस्तों जो ऊष्म व्यंजन है स स स है, तो इन्हें ऊष्म व्यंजन इसलिए कहते हैं, जब हम इनको उच्चारित करते हैं तो हमारी जीभ में एक, हमारे मुख के अंदर रगड़ पैदा होती है, एक उष्मा पैदा होती है, इसलिए इन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं। आगे हैं दोस्तों संयुक्त व्यंजन। जिस तरह हमने संयुक्त स्वर देखे थे उसी तरह संयुक्त व्यंजन भी होते हैं। जैसे यहाँ पे श है, इसका निर्माण आधे क और श से होता है। इसी तरह त्र का निर्माण त और र से होता है। ध जो ये विद्यालय वाला है, विद्यालय के अंदर आता है, तो उस ध का निर्माण द और ये से होता है। इसी तरह ज्ञ का निर्माण ज और न से होता है। श्र का निर्माण श और र से होता है। दोस्तों एग्जाम में एक क्वेश्चन यह भी पूछा जाता है कि उत्क्षिप्त व्यंजन कौन से है, तो ड और ढ को उत्क्षिप्त व्यंजन भी कहते हैं। अब यहाँ पर हम एक कुछ महत्वपूर्ण चार टर्म हैं वो भी लेते हैं जो एग्जाम में अक्सर पूछ लिए जाते हैं, जैसे अल्प प्राण, महाप्राण, घोष या अघोष। ये क्या है? सामान्यतः इनको हमें याद करने में दिक्कत आती है, लेकिन हम इस ट्रिक के माध्यम से इनको बड़ी ही आसान तरीके से याद कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों, अल्प प्राण जो वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा, वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा, इसके क्या मतलब है? तो वर्ग का पहला हो गया दोस्तों क, च, ट, त, प, य। ये जो पहली लाइन है इसकी क वाली च, ट, त, इसको पहला वर्ग कहते हैं। इसी तरह तीसरा वर्ग जो घ, ज, ड, द, ब, ये तीसरा वर्ग। और इसी तरह जो लास्ट वो पांचवा वर्ग है ड, ण, ण, वो वाला पांचवा वर्ग है। और इसमें साथ में आते हैं अंतस्थ, सभी अंतस्थ जो व्यंजन है, इसके साथ सभी स्वर, इन सभी को मिलाकर कहते हैं अल्प प्राण। अब ये हमें याद नहीं होने वाले, भूल जाएंगे या इनको रटना पड़ेगा, लेकिन हम इसके लिए एक ट्रिक लेकर आए हैं। ट्रिक है अल्प आयु में 135 का अंत हुआ, सभी स्वर्ग गए। अब इसको हम समझते हैं दोस्तों। जैसा कि इसका नाम है अल्प प्राण, मतलब इसकी हम अगर हम इसको सही तरीके से समझे तो इसका मतलब यही होता है कि अल्प प्राण मतलब इसकी आयु है जो अल्प है, कम है, जल्दी ही जो मर जाता है उसको हम कहते हैं अल्प प्राण वाला या अल्प प्राण।
तो जल्दी कि, कितने लोग मरे? 135 लोग मरे। मतलब अल्प आयु में 135 का अंत हुआ और वो अल्प आयु में मरे और सभी स्वर्ग गए। तो इससे दोस्तों आप याद रख सकते हो कि अल्प आयु यानी अल्प से अल्प प्राण और आयु में 135 या 135 से मतलब है एक से पहला वर्ग, तीन से तीसरा वर्ग और पाँच से पांचवा वर्ग का अंत हुआ। अंत से याद रखना दोस्तों अंतस्थ व्यंजन। और सभी स्वर्ग गए, स्वर्ग से याद रखना स्वर, जो लास्ट में बचे सभी स्वर है। तो इस ट्रिक से आप इसे याद रख सकते हो। दूसरा है महाप्राण। तो महाप्राण में वही आएंगे जो अल्प प्राण में शेष रह गए हैं, वो सभी महाप्राण के अंदर आ जाएंगे। तो इसके लिए हमें ट्रिक बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप देख लीजिए महाप्राण के अंदर जो दूसरा वर्ग है, चौथा वर्ग है और सभी उष्म व्यंजन, ये सब महाप्राण के अंदर आएंगे। तो जो अल्प प्राण में नहीं आए वो सभी महाप्राण के अंदर रह गए, जो स्वर और व्यंजन बचे वो सब महाप्राण के अंदर आ जाएंगे। अब हम लेते हैं घोष और अघोष, ये क्या है? तो घोष या सघोष, इसमें वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ग, जो वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा ये जो वर्ग है, इसके साथ सभी अंतस्थ और है, ये सब आते हैं घोष या सघोष के अंदर। अब हम इसको कैसे याद रखें, तो इसकी ट्रिक देखिए। 345 की घूस देते ही अंदर है। घूस का मतलब है दोस्तों रिश्वत, और अगर 345 रुपये की किसी को रिश्वत देते हैं तो डायरेक्ट हमें अंदर जाना पड़ेगा, जेल के अंदर जाना पड़ेगा। तो इससे याद रखिए 345 की घूस देते ही अंदर, तीन से तीसरा वर्ग, चार से चौथा और पाँच से पांचवा। घूस से याद रखना घोष या सघोष, देते ही अंदर, अंदर से याद रखना दोस्तों अंदर से अंतस्थ, अंदर अंतस्थ मिलता जुलता शब्द है तो इसे ऐसे याद रख लेना। और है लास्ट में आता है जो है यहाँ पर है। इसके अलावा दोस्तों जो बच्चे व्यंजन और स्वर है वो सब अघोष के अंदर आ जाएंगे। अघोष के अंदर देखिए दोस्तों जो वर्ग का प्रथम, द्वितीय, स स स, ये अघोष के अंदर आते हैं। इस तरह दोस्तों हमने देखा कि वर्ण चौवालीस होते हैं, स्वर ग्यारह होते हैं और व्यंजन तैंतीस होते हैं। दोस्तों दोस्तों अगले वीडियो के अंदर हम उच्चारण स्थान के बारे में बात करने वाले हैं और उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। दोस्तों इस वीडियो को अगर आप एक दो बार और देखते हो तो आपको बिल्कुल भी पढ़ना नहीं पड़ेगा, आपको ये वीडियो देखते ही याद हो जाएगा। दोस्तों सामान्यतः जो हिंदी है, हिंदी भाषा, इसके अंदर देवनागरी लिपि का प्रयोग किया गया है, जिसकी कुछ विशेषताएं भी है, जैसे कि यह बाएं से दाएं क्रम में लिखी जाती है। इसके सभी जो अक्षर या वर्ण है वो समान आकृति के होते हैं और जैसी ये बोली जाती है वैसी ही लिखी जाती है। तो यह हिंदी भाषा की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं थी जो हमने आपको बताई है।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक भी कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। और अब तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।